दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel MGM career institute में। तो आज शुरू करते हैं हम हीटिंग इफेक्ट का नेक्स्ट लेक्चर। लास्ट लेक्चर तक हमने पढ़ लिया था किसके बारे में, नाइट्रेट के बारे में, नाइट्रेट सॉल्ट की हीटिंग हमने पढ़ ली थी। आज हम पढ़ने वाले हैं किसके बारे में, सल्फेट सॉल्ट की हीटिंग के बारे में। चलिए, तो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था, क्या बताया था कि आपको जो हीटिंग के जो क्वेश्चन हैं वो एक जनरल कॉन्सेप्ट से करने हैं, कॉमन सेंस से करने हैं कि कोई भी वॉलेटाइल सब्सटेंस हो तो उसे बाहर निकाल दीजिए और जो बचा हुआ प्रोडक्ट होगा वो आपका रिमेनिंग प्रोडक्ट हो जाएगा। तो देखते हैं यहाँ पर कि जब सल्फेट की बात करते हैं तो सल्फेट में कोई वॉलेटाइल सब्सटेंस है हमारे पास। तो देखिए यहाँ पर सल्फेट में हमारे पास वॉलेटाइल सब्सटेंस कौन सा है बच्चों, सल्फेट में हमारे पास वॉलेटाइल सब्सटेंस है कौन सा, एस ओ थ्री। कौन सा सब्सटेंस है, एस ओ थ्री है। तो हिंट क्या है बच्चों इसकी कि H two S O four को अगर हम हीट करते हैं, क्या करते हैं बच्चों, H two S O four को अगर हम हीट करते हैं तो क्या निकल कर आता है हमारे पास, एच टू ओ और साथ में एस ओ थ्री निकल कर आता है। क्या निकल कर आता है, एच टू और एस ओ थ्री निकल कर आता है। अगर एस ओ थ्री को हम 800 डिग्री सेंटीग्रेड से अबव हीट कर देते हैं तो क्या बन जाता है, S O three is break down into S O two and O two. क्या बन जाता है यहाँ पर, एस ओ टू और ओ टू बन जाता है। तो अब हम सॉल्ट की बात करते हैं यहाँ पर। तो सॉल्ट क्या है बच्चों की मेटल सल्फेट को अगर मैं हीट करता हूँ बिलो 800 डिग्री सेंटीग्रेड तो मेटल ऑक्साइड बनेगा, साथ में एस ओ थ्री बनेगा। क्या बनेगा, एस ओ थ्री और मेटल ऑक्साइड। बट अगर अबव 800 डिग्री सेंटीग्रेड में इसको हीट कर देता हूं तो क्या बनेगा, मेटल ऑक्साइड बनेगा और S O three is break into S O two and O two यहाँ पर हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है बात बच्चों। चलो एग्जाम्पल के थ्रू इसको करने की कोशिश करते हैं कि एस एन ओ टू है, S N S O four है, अगर मैंने इसको क्या किया है, हीट किया तो क्या बनेगा बच्चों, सबसे पहले एस एन ओ बनेगा और साथ में क्या बन जाएगा, एस ओ थ्री बन जाएगा। अब यहाँ पर आप एस एन को देखोगे ध्यान से तो एस एन किस ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, प्लस टू पर है। यहाँ पे भी एस एन किस ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, प्लस टू पर है। बट जो एस एन होता है वो प्लस टू पर एग्जिस्ट नहीं करता, वो किस पर एग्जिस्ट करता है बच्चों, एस एन प्लस टू की जगह किस पर एग्जिस्ट करता है, प्लस फोर पर। तो एस एन प्लस टू किसकी तरह बिहेव करता है बच्चों, एस एन प्लस टू किसकी तरह बिहेव करता है, बोलो जल्दी बोलो जल्दी बोलो, एस एन प्लस टू किसकी तरह बिहेव करता है, जल्दी बोलो बच्चों, किसकी तरह बिहेव करता है वो। वो जब प्लस टू से प्लस फोर में जा रहा है तो ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, इलेक्ट्रॉन जो लूज करता है वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है। और यहाँ पर सल्फर किस ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, प्लस सिक्स पर है। तो यहाँ पर सल्फर तो किसी की तरह बिहेव कर नहीं पाएगा, तो क्या हो जाएगा बच्चों कि ये फर्दर कन्वर्जन हो जाएगा किसमें, एस एन ओ टू, और यहाँ पर कन्वर्ट हो जाएगा क्या, एस ओ टू। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस फोर, और ये क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस टू में। क्यों, क्योंकि ये प्लस सिक्स है तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह, और ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा बच्चों, गेन करेगा। और जब इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो plus six get converted into plus four, and ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा बच्चों, ये क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। तो जब इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो प्लस टू से किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? प्लस फोर में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं अगर इसको मैं अबव 800 डिग्री सेंटीग्रेड हीट करता तो सीधा सीधा क्या बन जाता हमारे पास? सीधा सीधा बन जाता क्या? एस एन ओ टू और यहाँ पर क्या बन जाता? एस ओ टू बन जाता। क्या बन जाता बच्चों? एस एन ओ टू और एस ओ टू बन जाता। अब ये क्या हुआ बच्चों, यहाँ पर देखने की बात यह है कि बनता तो पहले S N O then S O two और ओ टू बनता, बट ये आपस में रिएक्शन करके क्या बना देते बच्चों? अगेन ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें? एस एन ओ टू में। किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एस एन ओ टू में। तो सिंपल सी ये सिंगल लाइन रिएक्शन है कि S N O plus S O two plus O two बनता, बट ओ टू जो है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और एस एन ओ क्या हो गया? रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा। तो ये फर्दर कन्वर्जन हो जाएगा इनका किसमें? एस एन ओ टू में। तो ओ टू हमको नहीं मिल पाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं किसकी? हाइड्रेटेड सल्फेट की। किसकी बात करते हैं बच्चों? हाइड्रेटेड सल्फेट की बात करते हैं। तो हाइड्रेटेड सल्फेट जो होते हैं वो मेजरली हमको दो टाइप के मिलते हैं। किस टाइप के मिलते हैं बच्चों? मेजरली हमको दो टाइप के मिलते हैं। एक तो मिलता है किस फॉर्म में? M S O four dot seven H two के फॉर्म में, और एक मिलता है हमको किस फॉर्म में? M S O four dot five H two O के फॉर्म में। किसको छोड़कर? ये हमको छोड़ना पड़ेगा किसको? फर्स्ट ए को। किसको छोड़ना पड़ेगा बच्चों हमको? फर्स्ट ए को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा? लीव करना पड़ेगा फर्स्ट ए को छोड़कर, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम को छोड़कर। क्यों? क्योंकि इनके जो सल्फेट होते हैं वो डॉट सेवन एच टू और डॉट फाइव एच टू की फॉर्म में नहीं मिलते हैं हमको, वो कुछ अलग हाइड्रेटेड फॉर्म में हमको मिलते हैं। तो देखते हैं कि जो M S O four dot seven H two और M S O four dot five H two होता है उनके अंदर बॉन्डिंग किस किस टाइप की होती है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि इनमें कितने टाइप के बॉन्ड प्रेजेंट है। तो चलिए देख लेते हैं बच्चों कि एम एस ओ फोर जो है तो मेटल यहाँ पर किसकी तरह बिहेव करता है? यहाँ पर लुईस एसिड की तरह बिहेव करता है, और एच टू ओ जो होता है यहाँ पर किसकी तरह बिहेव करता है? लाइगेंड की तरह बिहेव करता है। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बनता है वो कौन सा बॉन्ड बनता है बच्चों? वो बनता है कोऑर्डिनेटेड बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड बनता है बच्चों? कोऑर्डिनेट बॉन्ड यहाँ पर बनता है। तो द वेरी फर्स्ट बॉन्ड कौन सा है बच्चों? कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। देन यहाँ पर जो हमारा स्क्वायर ब्रैकेट है ये पॉजिटिव चार्ज कंटेन करेगा और सल्फेट कौन सा रखेगा? माइनस टू चार्ज रखेगा। तो ये दोनों के दोनों आयंस है, तो यहाँ पर कौन सा बॉन्ड बनेगा बच्चों? आयंस के बीच में आयोनिक बॉन्ड बनेगा। आयंस के बीच में कौन सा बॉन्ड बनेगा? आयोनिक बॉन्ड बनेगा। और यहाँ पर डॉट सेवन एच टू लगा हुआ है और यहाँ पर जो ऑक्सीजन है उसके ऊपर माइनस टू चार्ज है, अगेन ऑक्सीजन के ऊपर माइनस टू चार्ज है और बीच में कौन है? हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर जो थर्ड बॉन्ड बनेगा वो कौन सा बनेगा बच्चों? हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पर बन जाएगा। वहीं अगर आप देखोगे ध्यान से SO4 को, किसको देखोगे बच्चों ध्यान से? SO4 को देखोगे तो SO4 कौन सा मॉलिक्यूल है? कोवलेंट मॉलिक्यूल है। तो SO4 में कौन सा बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा?
कोवलेंट बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा। और कोवलेंट बॉन्ड किस किस में देखने को मिलेगा हमको? एच टू ओ में देखने को मिलेगा और S O four two negative में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर टोटल कितने टाइप के बॉन्ड प्रेजेंट होंगे बच्चों? चार टाइप के बॉन्ड प्रेजेंट होंगे। कौन कौन से? Coordinate bond, ionic bond, hydrogen bond और कोवलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होंगे। तो आप इसमें भी देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर कौन सा बॉन्ड है? यहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। इस एच टू ओ और एस ओ फोर में कोवलेंट बॉन्ड है। इन दोनों के आयंस के बीच में कौन सा बॉन्ड है? आयोनिक बॉन्ड है। और यहाँ पर इनके बीच में कौन सा बॉन्ड है बच्चों? हाइड्रोजन बॉन्ड है। कौन सा बॉन्ड है बच्चों? हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पर है। आई होप सभी को समझ आ गया होगा कि यहाँ पर बॉन्डिंग किस किस टाइप की होगी। चलिए इसको फर्दर एग्जाम्पल के थ्रू हीटिंग करते हैं इनकी। तो सबसे पहला कौन आता है हमारे पास? जिप्सम आता है। कौन आता है बच्चों? सबसे पहले हमारे पास जिप्सम निकल कर आता है। तो जिप्सम जो है हम उसकी हीटिंग करते हैं। तो जिप्सम की हीटिंग हमने की तो जिप्सम का फॉर्मूला क्या है बच्चों? C A S O four dot two H two O इसका फॉर्मूला है। तो C S O four dot two H two O को अगर हम हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हीट करते हैं तो ये one point five mole of water release कर देते हैं। और क्या बना देते हैं बच्चों यहाँ पर? यहाँ पर ये बना देते हैं क्या? C A S O four dot half H two O, जिसको क्या बोला जाता है बच्चों? प्लास्टर ऑफ पेरिस भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है बच्चों इसको? प्लास्टर ऑफ पेरिस भी बोला जाता है। अगर हम प्लास्टर ऑफ पेरिस में अगेन पानी मिलाते हैं तो ये किस में कन्वर्ट हो जाता है? जिप्सम में कन्वर्ट हो जाता है। और क्या हो जाता है बच्चों? ये हार्ड हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चों? हार्ड हो जाता है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस जब भी कोई भी बॉन्ड ब्रेक हो जाती है तो उस पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्लास्टर चढ़ाया जाता है और उसमें पानी डालते वो क्या बन जाता है? जिप्सम बन जाता है। तो वो क्या हो जाता है? काफ़ी हार्ड हो जाता है। अगर जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है उसे हम क्या करते हैं? ऑलमोस्ट 200 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हीट करते हैं। किसके आसपास हीट करते हैं बच्चों? 200 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हीट करते हैं। तो ये रिमेनिंग जो हाफ मोल वाटर है ये भी क्या कर देता है? रिलीज कर देता है। और क्या बना देता है यहाँ पर? C A S O four बना देता है। और सी एस ओ फोर को बोला जाता है क्या? डेड बर्न्ट प्लास्टर बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसे? डेड बर्न्ट प्लास्टर बोला जाता है। अब इसे डेड बर्न्ट प्लास्टर क्यों बोला जाता है? क्योंकि जब हम इसमें, जब हम इसमें फर्दर वाटर ऐड करते हैं, जब हम इसमें फर्दर वाटर ऐड करते हैं तो यहाँ पर कोई रिएक्शन देखने को नहीं मिलती, इसलिए इसको क्या बोला जाता है? डेड बर्न प्लास्टर बोला जाता है। मतलब ये जो प्लास्टर है इसमें कुछ नहीं होने वाला, कोई रिएक्शन नहीं होने वाली, पानी मिलाने पर कुछ नहीं होने वाला। जबकि C S O four dot half H two में पानी मिलाएंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? जिप्सम में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। तो आगे हम हीटिंग करते हैं किसकी? ग्रीन विट्रॉल की। तो ग्रीन विट्रॉल का क्या फॉर्मूला है बच्चों? F E S O four dot seven H two O. क्या फॉर्मूला है? F E S O four dot seven H two O हमारे पास फॉर्मूला निकल कर आता है। अगर हम इसे हीट करते हैं, सिंपली जब हमने हीट किया तो ये वाटर बाहर निकालेगा, तो वाटर बाहर निकालेगा तो क्या बचेगा बच्चों?
F E S O four बचेगा। क्या बचेगा? F E S O four. अब F E S O four का जो कलर होगा वो क्या होगा बच्चों? वाइट हो जाएगा। ग्रीन विट्रोल चेंज होकर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? वाइट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगर हम इसे और हीट करते हैं तो सल्फेट की हीटिंग हो गई अब तो सिंपली, तो क्या बनेगा? एफ ई ओ बनेगा और साथ में क्या बनेगा? एस ओ थ्री बनेगा। अब एफ ई यहाँ पर किस ऑक्सीडेशन स्टेट पर है? प्लस टू पर है और सल्फर कितने पर है? प्लस सिक्स पर है। तो ये हो जाएगा हमारा रिड्यूसिंग एजेंट और ये क्या हो जाएगा बच्चों? हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाएगा। और फर्दर ये किस में कन्वर्ट हो जाएंगे बच्चों? ये फर्दर कन्वर्ट होकर क्या दे देंगे यहाँ पर? एफ ई प्लस टू से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? एफ ई प्लस थ्री में। तो F E two O three हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। साथ में क्या मिलेगा बच्चों? एस ओ टू देखने को मिलेगा और थोड़ा बहुत हमको क्या देखने को मिलेगा बच्चों? एस ओ थ्री भी देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? एस ओ थ्री भी हमको देखने को मिलेगा। ठीक है, अब इसकी जो साइड रिएक्शन है या फिर कंप्लीट रिएक्शन है वो हम एक टाइप से देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ आप लोगों के लिए क्या बच्चों? कंप्लीट रिएक्शन। क्या लिख रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए? कंप्लीट जो रिएक्शन है कि वाकई में क्या हुआ है वो देख लीजिए आप एक बार कि यहाँ पर क्या है बच्चों, हमारे पास F E S O four white है, उसको हमने क्या किया है? हीट किया, तो क्या बचा बच्चों हमारे पास? एफ ई ओ और साथ में क्या बचा? एस ओ थ्री यहाँ पर बचा। अब एफ ई और S O three again reaction करेंगे तो क्या बनेगा बच्चों? एफ ई ओ और यहाँ पर क्या हुआ? एस ओ थ्री। अगर हमने इसको अगेन हीट किया तो क्या बनेगा बच्चों? एफ ई, सॉरी हीट नहीं करेंगे, ये अपने आप ही रिएक्शन इनिशिएट हो जाएगी क्योंकि रिड्यूसिंग एजेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो F E two O three बन जाएगा, साथ में क्या बनेगा? एस ओ टू बन जाएगा। क्या बनेगा? एस ओ टू बन जाएगा। अब इसे बैलेंस करना पड़ेगा कि यहाँ पर कितना हमको, देखो यहाँ पर एफ ई के कितने मोल है? दो मोल है, तो इसको किससे मल्टीप्लाई करने पड़ेगा? दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और इस पूरी रिएक्शन को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? हमको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो फाइनली हमारे पास जो प्रोडक्ट निकल कर आएंगे वो क्या निकल कर आएंगे बच्चों कि यहाँ पर क्या क्या कैंसिल आउट हो जाएगा बच्चों, देखा जाए तो क्या क्या कैंसिल आउट होगा बच्चों? टू एफ ई ओ से two F E O cancel out हो जाएगा। यहाँ पर सिंगल एस ओ थ्री है, उससे क्या हो जाएगा? एक S O three cancel out हो जाएगा। तो क्या क्या बचेगा हमारे पास बच्चों, देखा जाए तो कि यहाँ पर बचेगा क्या? F E S O four के दो मोल बचेंगे। ठीक है, उसे अगर हम हीट करते हैं तो क्या बनेगा बच्चों? F E two O three बचेगा, साथ में एस ओ टू बचेगा और एक मोल क्या बच जाएगा बच्चों? एस ओ थ्री बच जाएगा। तो यहाँ पर क्या बना है बच्चों, जो फाइनल प्रोडक्ट निकल कर आया है वो ये निकल कर आ गया। I hope सभी को समझ में आ गया होगा कि क्या हुआ है। यहाँ पर आप देखोगे तो एफ ई के दो मोल है, सल्फर के दो मोल हैं यहाँ पर, और ऑक्सीजन के एट मोल हैं। तो यहाँ पर टोटल मॉलिक्यूल कितने हो, सॉरी एटम कितने हो गए ऑक्सीजन के? एट एटम हो गए। तो ये एक बैलेंस रिएक्शन है किसकी, जहाँ पर हम ग्रीन विट्रोल को क्या करते हैं बच्चों, हीट करते हैं। ठीक है, देन फर्दर रिएक्शन कौन सी वाली है बच्चों कि जब हम जो ग्रीन विट्रोल है उसको हीट करते हैं किस पर बच्चों, अबव 800 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अबव अगर 800 डिग्री सेंटीग्रेड करते हैं तो यहाँ पर डायरेक्ट ही क्या बनेगा, F E two O three बन जाएगा, साथ में एस ओ टू बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, ओ टू बन जाएगा। मतलब देख, कहने की बात यह है कि एस ओ थ्री जो होगा अगेन ब्रेकडाउन हो जाएगा किसमें, एस ओ टू और हाफ़ ओ टू में कन्वर्जन इसका फर्दर हो जाएगा। क्लियर है सभी लोगों को? I hope सभी को समझ आई होगी ये रिएक्शन। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट हीटिंग करते हैं किसकी बच्चों, ब्लू विट्रोल की। अब ब्लू विट्रोल जो है जब इसकी हम हीटिंग करते हैं तो इसकी हीटिंग में क्या है, थोड़ा सा ट्विस्ट है। क्या ट्विस्ट है बच्चों की, ये धीरे धीरे पानी को क्या करता है, रिलीज करता है। धीरे धीरे क्या करता है, ये पानी को रिलीज करता है। तो जब हमने इसको पहली बार हीट करेंगे तो ये क्या देगा बच्चों, ये देगा हमको C U S O four dot three H two O. क्या देगा बच्चों ये, C U S O four dot three H two O, मतलब ये दो मोल ऑफ वाटर निकाल देगा। फिर फर्दर जब हम इसे हीट करेंगे तो ये क्या देगा बच्चों हमको, C U S O four dot H two O. फिर इसने टू मोल वाटर अगेन निकाल दिए, तो अब इसके पास कोई निकालने के लिए वाटर बचा है क्या, बिल्कुल बचा है। तो यहाँ पर जब हम इसे हीट करेंगे तो अब ये क्या देगा, C U S O four देगा, जो कि अगेन किस कलर का होगा बच्चों, वाइट कलर का होगा, जो कि अगेन किस कलर का हो जाएगा, वाइट कलर का हो जाएगा। फिर फर्दर जब इसे हम हीट करेंगे तो ये क्या देगा बच्चों, ये दे देगा सी यू ओ प्लस, क्या दे देगा, C U O plus S O three दे देगा। और जब हम इसे फर्दर हीट करेंगे कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर बच्चों, अबव थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये क्या दे देगा हमको, C U two O plus S O two plus O two ये दे देगा। क्या दे देगा बच्चों, C U two O S O two और ओ टू ये दे देगा। कैसे कि ये क्या है बच्चों, यहाँ पर प्लस टू में कन्वर्ट है और ये किसमें कन्वर्ट हो गया, प्लस वन में कन्वर्ट यहाँ पर हो गया। तो क्लियर है सभी लोगों को ये बात कि यहाँ पर ब्लू विट्रोल को जब हम हीट करते हैं तो फाइनली हमारे पास क्या प्रोडक्ट निकल कर आता है, ये अबव थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड का प्रोडक्ट है और ये नॉर्मल प्रोडक्ट है। कि जब इसे नॉर्मल हीट करते हुए चलेंगे तो हमें क्या मिलेगा, C U O plus S O three मिल जाएगा। फर्दर बात करते हैं किसकी, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कौन सा, हीटिंग ऑफ ऑक्सी एसिड का। किसका पॉइंट आता है बच्चों, हीटिंग ऑफ ऑक्सी एसिड का पॉइंट आता है कि ऑक्सी एसिड को जब हम क्या करते हैं बच्चों, हीट करते हैं। किसको हीट करते हैं बच्चों, ऑक्सी एसिड को। फर्दर हम ऑक्सी एसिड की हीटिंग की बात करते हैं तो ऑक्सी एसिड जो होते हैं बच्चों वो कितने टाइप के होते हैं, हमें पता है वो दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से वाले, तो देखते हैं यहाँ पर ऑक्सी एसिड कितने टाइप के होते हैं बच्चों। सबसे पहले होते हैं ऐसे ऑक्सी एसिड जिनकी क्या होती है, oxy acids, oxy acids having maximum oxidation state. क्या होती है बच्चों उनकी oxidation state, maximum oxidation state होती है, ठीक है। और जबकि दूसरे वाले कौन से होते हैं जिनकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है बच्चों, लेस देन मैक्सिमम होती है। क्या होती है बच्चों, लेस देन मैक्सिमम होती है। तो सिंपली यहाँ पर करना क्या है बच्चों, जब ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी बच्चों, मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम के इक्वल होगी, तो सिंपली यहाँ पर क्या करना क्या है बच्चों कि ये बनते कैसे थे, ऑक्साइड को पानी में डुबोने पर। जब ऑक्साइड को पानी में डुबोने पर बनते हैं तो हीट करने पर पानी वापस से निकल जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है बच्चों, डीहाइड्रेट इनको करना है, मतलब सिंपली वाटर क्या कर देना है, एक मोल वाटर यहाँ पर क्या करना है बच्चों, पानी बाहर निकाल देना है। एक मोल वाटर हम यहाँ पर क्या करेंगे, पानी बाहर निकाल देंगे। तो चलिए इनके एग्जाम्पल्स जो हैं वो कर लेते हैं। एग्जाम्पल्स क्या-क्या हैं बच्चों इनके, तो देखते हैं एग्जाम्पल्स। सबसे पहला जो एग्जाम्पल आता है वो आता है कौन सा, H two C O three. तो H two C O three को अगर मैं हीट करूंगा तो क्या बनेगा बच्चों, एच टू ओ बनेगा और साथ में क्या बाहर निकल जाएगा, सी ओ टू बाहर निकल जाएगा। सेकंड अगर मैं बात करता हूँ किसकी, एच एन ओ थ्री की, तो एच एन ओ थ्री को अगर मैं हीट करता हूँ तो पानी बाहर निकल, नहीं निकल सकता पूरा एक मोल, तो इसका मुझे ट्वाइस करना पड़ेगा और क्या बाहर निकल जाएगा यहाँ पर, एच टू ओ बाहर निकल गया, साथ में क्या बचेगा, एन टू ओ फाइव यहाँ पर मेरे पास बच जाएगा। और एन टू ओ फाइव को फर्दर मैं फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर हीट करूँगा तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, twice mole of N O two और किस में कन्वर्ट हो जाएगा, हाफ ओ टू में कन्वर्ट हो जाएगा। थर्ड अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर क्या आता है, H two S O four को अगर मैं हीट करता हूं तो अगेन ये रिएक्शन तो आपको पता है ही सही, एच टू ओ और एस ओ थ्री यहाँ पर बन जाएगा। और एस ओ थ्री को अगर मैं फर्दर 800 डिग्री सेंटीग्रेड से अबव मैं इसको हीट करूंगा तो एस ओ टू और हाफ ओ टू में अगेन ये कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों, एस ओ टू और हाफ ओ टू में अगेन ये कन्वर्ट हो जाएगा। अगर मैं फोर्थ बात करता हूं तो फोर्थ मेरे पास क्या आता है बच्चों, H C L O four आता है। अगर मैं इसको हीट करता हूं तो बोलो क्या ए वन मोल वाटर निकल सकता है, नहीं निकल सकता, इसलिए ट्वाइस करना पड़ेगा। और यहाँ पर जैसे पानी बाहर निकलेगा क्या बच जाएगा बच्चों, C L two O seven मेरे पास यहाँ पर रह जाएगा। क्या रह जाएगा बच्चों, C L two O seven मेरे पास यहाँ पर रह जाएगा। अब फिफ्थ नंबर पर मैं बात करता हूं तो फिफ्थ नंबर वाला बच्चों ध्यान से समझना, फिफ्थ नंबर वाला कौन सा है बच्चों, H three P O four है। क्या है बच्चों, H three P O four. इसको मुझे क्या करना है, हीट करना है। तो आप ध्यान से सुनिए बच्चों कि H three P O four जो है, जब इसको हम हीट करेंगे तो जब हमने इसका जो फाइनल प्रोडक्ट था वो बनेगा कौन सा बच्चों, इसी का ऑक्साइड बनेगा। अब इसके ऑक्साइड को जब हमने हाइड्रोलिस किया था तो क्या वहाँ पर मुझे पार्शियल प्रोडक्ट मिल रहे थे। तो जब मैं हीट करता हुआ चलूँगा तो यहाँ पर धीरे धीरे वाटर क्या होगा, रिमूव होगा और यहाँ भी हमें क्या मिलेंगे, पार्शियल प्रोडक्ट मिलेंगे। तो जब इसको फर्स्ट टाइम मैं हीट करूँगा तो क्या बनेगा बच्चों, H four P two O seven बनेगा। फिर फर्दर मैं इसको हीट करूँगा तो क्या बनेगा बच्चों, एच पी ओ थ्री बनेगा। और फिर मैं फर्दर इसको हीट करूँगा तो क्या बनेगा बच्चों, पी फोर ओ टेन यहाँ पर बन जाएगा। क्या बनेगा बच्चों यहाँ पर, पी फोर ओ टेन यहाँ पर बन जाएगा। अब इसको याद रखने का तरीका कौन सा है बच्चों, सिंपली कि क्या वाकई में यहाँ पर ऐसा ही यही यही प्रोडक्ट बन रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर कि वाटर का मतलब क्या है बच्चों, वाटर का मतलब है क्या कि इसके अंदर दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन हमको क्या करना है, रिमूव करना है कंप्लीट वन मोल के लिए करना है। अब यहाँ पर फॉस्फोरस कितना प्रेजेंट है बच्चों, फॉस्फोरस कितना प्रेजेंट है, वन, वन एटम फॉस्फोरस का प्रेजेंट है। अगर मैं यहाँ से मैक्सिमम वाटर रिमूव करना चाहूँ तो कितना वाटर रिमूव हो सकता है बच्चों, minus one point five mole remove हो सकता है। हो सकता है या नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है। अगर यहाँ पर चेक करूँ मैं तो यहाँ कितने मेरे पास कितने मेरे पास वाटर सॉरी फॉस्फोरस के एटम है बच्चों? टू फॉस्फोरस के एटम है। और कितना मैक्सिमम वाटर रिमूव हो सकता है यहाँ पर? दो मोल हो सकता है। तो दो मोल फॉस्फोरस के लिए दो मोल वाटर रिमूव हो सकता है। तो एक मोल फॉस्फोरस के लिए एक मोल वाटर ही क्या हो पाएगा यहाँ पे रिमूव हो पाएगा। तो आप देख रहे हो धीरे धीरे करके वाटर मॉलिक्यूल क्या होता जा रहा है बच्चों, यहाँ से रिमूव होता जा रहा है। वाटर मॉलिक्यूल धीरे धीरे करके क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पर कम हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो एक फॉस्फोरस के लिए कितना मोल वाटर रिमूव होगा, यहाँ पर 0.5 मोल वाटर क्या होगा यहाँ पर रिमूव होगा। अगर यहाँ पर बात करता हूँ तो यहाँ पर तो क्या रह गया बच्चों, ज़ीरो मोल ही यहाँ पर रह गया। क्या रह गया बच्चों यहाँ पर, ज़ीरो मोल ही यहाँ पर रह गया। तो I hope सभी को समझ में आया होगा कि इसको डील करने का तरीका कैसा है बच्चों। क्लियर है सभी लोगों को? चलिए बात करते हैं नेक्स्ट सिक्स्थ जो हीटिंग है वो किसकी है बच्चों, वो है हमारे पास किसकी, H four S I O four की हीटिंग है। फिर फर्दर इसमें भी ये ऑर्थोसिलिसिक एसिड है तो यहाँ भी पार्शियल प्रोडक्ट हमको मिलेंगे। तो जब पार्शियल प्रोडक्ट हमको मिलेंगे तो क्या क्या बनेगा बच्चों यहाँ पर, सबसे पहले बनेगा क्या, H six S I two O seven बनेगा। फिर फर्दर इसको जब मैं हीट करूँगा तो क्या बनेगा बच्चों, एच क्या बनेगा बच्चों यहाँ पर, फर्दर जब मैं इसे हीट करूँगा तो क्या बनकर निकल कर आएगा बच्चों मेरे सामने कि H two S I O three निकल कर आएगा। और फिर फर्दर मैं इसे हीट करूँगा तो क्या निकल कर आ जाएगा, एस आई ओ टू मेरे पास निकल कर आ जाएगा। क्लियर है सभी लोगों को। वहीं अगर मैं सेवन्थ जो रिएक्शन है अगर मैं उसको क्या करता हूँ बच्चों, हीट करता हूँ, जो सेवन्थ है मेरे पास वो कौन सा बच्चों, बोरेक्स है, सॉरी बोरिक एसिड है। तो बोरिक एसिड को अगर मैं हीट करता हूँ तो हीट करने पर मुझे क्या मिलेगा, सबसे पहले यहाँ पर सबसे पहले मिलेगा क्या, एच बी ओ टू। फिर अगर मैं उसे फर्दर हीट करता हूँ तो क्या मिलेगा बच्चों मुझे यहाँ पर H two B four O seven मिलेगा। और फिर मैं फर्दर उसको हीट करता हूँ तो क्या मिलेगा मुझे, बी टू ओ थ्री मिलेगा। क्या मिलेगा बच्चों मुझे, बी टू ओ थ्री यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप ध्यान से देख रहे हो कि ये क्या है बच्चों, ये ऑर्थो एसिड है। ये भी क्या है बच्चों, ऑर्थो एसिड है। ये कौन सा एसिड है बच्चों, ये है यहाँ पर मेटा एसिड। और ये यहाँ पर क्या है बच्चों, मेटा एसिड है। ये यहाँ पर कौन सा एसिड है बच्चों, पायरो एसिड है। और ये यहाँ पर कौन सा एसिड है बच्चों, पायरो एसिड है। और फर्दर हमको ऑक्साइड तो मिल ही रहा है। तो यहाँ से हमने एक बात और सीख ली। क्या सीख ली हमने बात बच्चों, यहाँ पर एक और बात हमको यहाँ पर सीखने को मिली। कौन सी बात, कि अगर कि अगर जो ऑर्थो एसिड है, अगर जो ऑर्थो एसिड है, अगर वो किससे बिलोंग करे बच्चों, सेकंड पीरियड से बिलोंग करे। कहाँ से बिलोंग करे बच्चों, सेकंड पीरियड से बिलोंग करे। और एक बिलोंग करे कहाँ से, थर्ड पीरियड से। कहाँ से बिलोंग करे बच्चों, थर्ड पीरियड से बिलोंग करे। अगर वो सेकंड पीरियड से बिलोंग करता है तो सबसे पहले क्या बनेगा, ऑर्थो के बाद बनेगा क्या बच्चों, मेटा। और मेटा के बाद क्या बनेगा बच्चों, पायरो एसिड यहाँ पर बनेगा। जबकि अगर वो थर्ड पीरियड से बिलोंग कर रहा है तो यहाँ पर सबसे पहले क्या बनेगा बच्चों, ऑर्थो से, ऑर्थो से बनेगा क्या बच्चों? पायरो। एंड देन क्या बनेगा बच्चों? मेटा बनेगा। देन क्या बनेगा बच्चों? मेटा बनेगा। आई होप सभी को समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर जो मेन जो हिंट था वो क्या था बच्चों, कि जब भी हम किसी भी ऑर्थो एसिड को हीट करते हैं तो वहां पर अगर वो ऑर्थो एसिड का जो सेंट्रल एटम है वो सेकंड पीरियड से बिलोंग कर रहा है तो पहले ऑर्थो बनेगा, देन क्या बनेगा बच्चों? मेटा। तो अगर थर्ड पीरियड से बिलोंग करे सेंट्रल एटम तो ऑर्थो बनेगा, देन पायरो बनेगा, देन क्या बनेगा? मेटा बनेगा। जबकि अगर जो सेंट्रल एटम है वो किससे बिलोंग कर रहा है? सेकंड पीरियड से, तो क्या बनेगा? ऑर्थो बनेगा, देन मेटा बनेगा, देन क्या बनेगा बच्चों? पायरो बनेगा। ये जो मेन हिंट था वो आप लोगों को याद रखना था। देन नेक्स्ट जो हीटिंग आती है बच्चों वो किसकी निकल कर आती है? जो नेक्स्ट हीटिंग इंपॉर्टेंट हीटिंग निकल कर आती है वो निकल कर आती है किसकी? बोरेक्स की। किसकी हीटिंग निकल कर आती है बच्चों? बोरेक्स की हीटिंग निकल कर आती है। अब जो बोरेक्स है उसका फॉर्मूला क्या है बच्चों? उसका फॉर्मूला है N A two B four O seven dot ten H two O. तो यहाँ पर क्या है? डेका हाइड्रेट है। जो बोरेक्स है वो क्या है बच्चों? यहाँ पर डेका हाइड्रेट है। तो डेका हाइड्रेट है तो जब इसको हीट करेंगे हम तो क्या बनेगा? N A two B four O seven. तो बोरेक्स का क्या फॉर्मूला होता है बच्चों? N A two B four O seven dot ten H two O है। जब हम इसे क्या करेंगे बच्चों? हीट करेंगे तो हीट करते ही फर्दर क्या होगा? वाटर रिमूव हो जाएगा। तो वाटर रिमूव होगा तो N A two B four O seven. अब ये जो बोरेक्स होता है ये क्या होता है बच्चों? सॉलिड होता है। बोरेक्स क्या होता है बच्चों? सॉलिड होता है। जब सॉलिड होगा तो सॉलिड में से जब वाटर निकलेगा तो वो किसी न किसी पाथ से बाहर निकलेगा। तो जो हमारा बोरेक्स होगा वो क्या हो जाएगा बच्चों? स्वेल अप हो जाएगा, मतलब वो फूल जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? वो फूल जाएगा। और फिर फर्दर जब उनसे हीट करेंगे किसको? बोरेक्स को, तो क्या बनेगा बच्चों? वहां पर बनेगा क्या? N A B O two बन जाएगा। क्या बनेगा बच्चों? N A B O two बन जाएगा। या फिर इसे हम और अच्छे से समझते हैं कि यहाँ पर जो हमारा ऑक्सीडेशन स्टेट है बोरोन का वो कितना है बच्चों? वो ऑक्सीडेशन स्टेट है हमारा कितना? प्लस थ्री। तो यहाँ पर कौन सा ऑक्साइड बनेगा? बी टू ओ थ्री बन जाएगा। और यहाँ पर फर्दर क्या बचेगा हमारे पास? एन ए टू बचा हमारे पास, बी टू बचा हमारे पास, ओ फोर बचा हमारे पास। अब ये क्या है? ये डाइमर के फॉर्म में, तो हम इसको किस में कन्वर्ट कर लेंगे? मोनोमर के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। और क्या बन जाएगा बच्चों यहाँ पर final product? B two O three plus twice of N A B O two बन जाएगा, जिसको क्या बोला जाता है बच्चों? जिसको बोला जाता है क्या? बोरेक्स बीड टेस्ट में यूज लिया जाता है इसी को। और यही क्या होता है? ट्रांसपेरेंट। क्या होता है बच्चों? ट्रांसपेरेंट ग्लासी मास होता है। यही क्या होता है बच्चों? ट्रांसपेरेंट ग्लासी मास होता है, जिसको यूज किया जाता है किसमें? बीड टेस्ट में। किसमें यूज किया जाता है बच्चों? बीड टेस्ट में यूज लिया जाता है, जहां पर ये जो सोडियम होता है ये कन्वर्ट हो जाता है किससे? ट्रांजिशन मेटल से। तो याद रखना बच्चों, बीड टेस्ट जो होते हैं वो हमेशा कौन देते हैं? वो देते हैं हमेशा कौन से मेटल? ट्रांजिशन मेटल देते हैं। वो कौन से एलिमेंट देते हैं बच्चों? ट्रांजिशन मेटल्स। यहाँ पर क्या देते हैं बच्चों? बोरेक्स बीड टेस्ट देते हैं।
जबकि जो फ्लेम टेस्ट होते हैं, क्या होते हैं बच्चों, जो फ्लेम टेस्ट होते हैं वो कौन देता है बच्चों? फ्लेम टेस्ट देते हैं कौन से? एस ब्लॉक के मेटल देते हैं, साथ में कौन देता है? कॉपर देता है, साथ में कौन देता है? लेड देता है। साथ में कौन देता है बच्चों? कॉपर और लेड दोनों के दोनों क्या करते हैं बच्चों? फ्लेम टेस्ट यहाँ पर परफॉर्म करते हैं। तो ट्रांजिशन मेटल जो होते हैं वो क्या करते हैं? बीड टेस्ट देते हैं। बोरेक्स बीड हो चाहे फॉस्फेट बीड हो, दोनों के दोनों क्या देते हैं बच्चों? ट्रांजिशन मेटल्स ही देते हैं। क्लियर है सभी लोगों को यहाँ पर? चलो अब नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास जो सेकंड नंबर पर आता है बच्चों वो क्या आता है? Having less than maximum oxidation state. क्या आता है बच्चों? Having less than maximum oxidation state. जो मैक्सिमम से कम होगा अगर हम उसको हीट करेंगे तो हमको क्या-क्या प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे। तो देखो बच्चों, अगर हम इनको हीट करते हैं, सिंपली हम इनको क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो यहाँ पर क्या मिलेगा कि बेसिकली ये क्या हो गए बच्चों, ये क्या होंगे बच्चों, यहाँ पर, यहाँ पर ये क्या होंगे, ये मिड ऑक्सीडेशन स्टेट वाले होंगे। क्या होंगे? मिड ऑक्सीडेशन स्टेट वाले होंगे। तो यहाँ पर हमको क्या देखने को मिलेगा बच्चों? डिसप्रोपोर्शनेशन देखने को मिलेगा। तो the very first disproportionation came from the heating of having less than maximum oxidation state oxy acid. So first जो डिसप्रोपोर्शनेशन है वो यहाँ से देखने को हमको मिलेगा। तो जब हम इसको क्या करते हैं बच्चों, हीट करते हैं, तो हमको क्या मिलेगा? एक तो मिलेगा क्या, एक ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट। क्या मिलेगा हमको? एक ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट मिलेगा। और साथ में क्या मिलेगा हमको? लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या मिलेगा बच्चों? प्रोडक्ट मिलेगा। क्या मिलेगा? लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट मिलेगा। अब एक ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट भी क्या है? जस्ट हायर एक ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट। क्या मिलेगा हमको? जस्ट हायर एक ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट हमको मिलेगा। इसका याद रखना बच्चों कि जस्ट हायर एक ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट कौन कौन सा होगा। और लोअर जो ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट होता है उसके लिए क्या है बच्चों, एक छोटा सा ट्रिक है। क्या ट्रिक है बच्चों उसके लिए? क्या ट्रिक आप लोगों को याद रखना है कि ट्रिक आप लोगों को याद रखना है क्या कि तीन पुलिस, क्या है बच्चों? तीन पुलिस एक चोर। क्या होगा बच्चों? तीन पुलिस एक चोर। तो इसके लिए आपको एक ट्रिक याद रखनी है बच्चों, कौन सी वाली? कि तीन पुलिस, क्या होगा बच्चों? तीन पुलिस एक, क्या ट्रिक याद रखनी बच्चों? तीन पुलिस एक चोर, दो नो नालायक, दोनों नालायक करे जोर से शोर। क्या होगा बच्चों? जोर से शोर। ठीक है, तो क्या है बच्चों ट्रिक का जो मतलब है वो क्या है कि समझिए, तीन का मतलब क्या है बच्चों? माइनस थ्री, और ये क्या होगा? फॉस्फोरस। एक का मतलब क्या है बच्चों? माइनस वन, और चोर का मतलब क्या होगा? क्लोरीन। दो का मतलब क्या होगा बच्चों? प्लस वन, और एन ओ तो हो ही गया हमारे पास, तो मतलब नाइट्रोजन है और कौन है बच्चों? कार्बन है। कौन है? नाइट्रोजन है और कौन है? कार्बन है। जोर का मतलब क्या है बच्चों? जीरो है, और एस का मतलब क्या है बच्चों? मतलब एस से, से का मतलब क्या है बच्चों? सल्फर है। ये ऐसे सपोर्टिंग वर्ड है।
तो अब यहाँ पर जब ऑक्सी एसिड होता है, क्या होता है बच्चों ऑक्सी एसिड, तो ऑक्सी एसिड में एक तो H प्लस होता है और एक क्या होता है बच्चों हमारे पास, एक होता है हमारे पास क्या O माइनस टू और एक कौन होता है, नॉन मेटल होता है। तो अगर नॉन मेटल हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा तो नॉन मेटल पर कौन सा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। और अगर नॉन मेटल ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाएगा तो नॉन मेटल पर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो बस इसी बात का यहाँ पर यूज लेना है कि फॉस्फोरस पर कौन सा चार्ज है, माइनस थ्री चार्ज है, तो वो कब आ सकता है, जब ये किसके साथ बॉन्ड बनाए, हाइड्रोजन के साथ, और यहाँ पर क्या बन जाएगा प्रोडक्ट, पी एच थ्री बन जाएगा। क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज कब आएगा, जब ये हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा, तो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाकर क्या प्रोडक्ट बनेगा, एच सी एल बनेगा। वहीं नाइट्रोजन के ऊपर प्लस टू चार्ज आ रहा है तो वो कब आ पाएगा, जब नाइट्रोजन किसके साथ बॉन्ड बनाएगा, ऑक्सीजन के साथ, तो क्या प्रोडक्ट निकल कर आएगा, एन ओ निकल कर आ जाएगा। वहीं कार्बन जो है वो किसके साथ बॉन्ड बनाएगा, अगेन ऑक्सीजन के साथ, और क्या बना देगा बच्चों, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट। क्यों, क्योंकि यहाँ पर सी ओ बनने वाला है। देन जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है तो यहाँ तो कुछ दिक्कत वाली बात है ही नहीं, सल्फर किस ऑक्सीडेशन स्टेट पर होगा, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट पर हमको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो फर्दर हमको देखने को मिलेगा या फिर हम इसको सॉल्व करते हैं फर्दर इसके एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं इसको, तो क्या हमको देखने को मिलेगा बच्चों यहाँ पर। तो एग्जाम्पल जो है वो समझिए आपकी एग्जाम्पल क्या-क्या निकल कर आएंगे। तो यहाँ पर मैंने हीट किया किसको, H three P O two को मैंने क्या किया बच्चों यहाँ पर हीट किया, और एक हीट किया किसको, H three P O three को मैंने क्या कर दिया, हीट कर दिया। तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट है, दोनों के दोनों कन्वर्ट होंगे किसमें, H three P O four में और H three P O four में। तो जस्ट हायर इक एसिड यही है, और साथ में फॉस्फोरस का लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट कौन सा होगा बच्चों, पी एच थ्री निकल कर आ जाएगा। क्या निकल कर आ जाएगा, पी एच थ्री निकल कर आ जाएगा। वैसे ही नेक्स्ट क्या होगा हमारे पास, अगर H two C two O four है, यहाँ पर अगर मैं कार्बन के ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करूँ तो वो क्या होगा बच्चों, यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री होगी। तो यहाँ पर जो मुझे प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा बच्चों, यहाँ पर प्रोडक्ट मुझे बोलो क्या मिलेगा, यहाँ पर H two C O three मिलेगा और साथ में क्या मिल जाएगा, सी ओ मिल जाएगा। और फर्दर ये कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें, एच टू ओ और सी ओ टू में। तो फाइनल प्रोडक्ट हमको क्या मिलेगा, H two O C O two और साथ में क्या मिल जाएगा, सी ओ देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा बच्चों, सी ओ देखने को मिलेगा। फिर फर्दर मैं बात करता हूँ किसकी, एच एन ओ टू को अगर मैं क्या करता हूँ बच्चों, हीट करता हूँ, तो एच एन ओ टू को अगर मैं हीट करूँ तो क्या बनेगा बच्चों, एच एन ओ थ्री बन जाएगा, साथ में क्या बनेगा बच्चों, एन ओ बन जाएगा, साथ में क्या बनेगा बच्चों, एन ओ यहाँ पर बन जाएगा। फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर तो फॉस्फोरस के प्रोडक्ट हो चुके हैं हमारे पास। सल्फर का अगर मैं बात करता हूँ तो क्या होगा बच्चों, H two S O three होगा। अगर मैं इसको हीट करता हूं तो क्या देखने को मिलेगा बच्चों, मुझे यहाँ पर H two S O four देखने को मिलेगा, साथ में सल्फर जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में देखने को मुझे मिलेगा। जबकि मैं क्लोरीन के एटम्स की बात करता हूं तो क्लोरीन के यहाँ पर ऑक्सी एसिड कौन कौन से होंगे बच्चों, सबसे पहला होगा कौन सा, H C L O three को मैंने हीट किया, फिर मैंने हीट किया किसको, H C L O two को मैंने हीट किया, और फिर हीट किया मैंने किसको, एच सी एल ओ को मैंने हीट किया। अब इसको याद रखना बच्चों की जो H C L O three है यहाँ पर, ये क्या है बच्चों की प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट में है, बट जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो कितनी होती है बच्चों, प्लस सेवन होती है। और इसको क्या बोला जाता है बच्चों, बच्चों इसको बोला जाता है क्या, इक एसिड। क्या बोला जाता है, इक एसिड। तो यहाँ पर अगर प्लस फाइव को मैं हीट करूंगा तो ये कन्वर्ट होगा किसमें, प्लस सेवन में, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, H C L O four और साथ में एच सी एल में। बट अगर मैं यहाँ पर प्लस थ्री को हीट करूँ या प्लस वन को हीट करूँ तो प्लस थ्री और प्लस वन को हीट करने पर ये किस में कन्वर्ट होंगे, जस्ट हायर इक एसिड। और जस्ट हायर इक एसिड कितने पर है बच्चों, प्लस फाइव पर है, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, ये कन्वर्ट हो जाएंगे H C L O three में, और ये भी कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, H C L O three में, और फाइनल प्रोडक्ट हमको क्या मिलेगा, एच सी एल साथ में मिलकर मिल जाएगा। तो क्या मिलेगा बच्चों, H C L O three, H C L O three दोनों में मिलेंगे, और H C L O four किस में मिलेगा, H C L O three को हीट करने पर मुझे यहाँ पर मिलेगा। क्लियर है सभी लोगों को? I hope सभी को ये वाली हीटिंग समझ में आई होगी कि यहाँ पर फर्दर क्या होने वाला है। क्लियर है बच्चों सभी लोगों को? I hope सभी को ये हीटिंग समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट हीटिंग की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट हीटिंग जो है हमारा वो कौन सा है बच्चों, नेक्स्ट हीटिंग जो है हमारा वो है कौन सा, एलेवेंथ नंबर का हीटिंग, वो क्या है, हीटिंग ऑफ अमोनियम सॉल्ट। क्या है बच्चों, हीटिंग ऑफ अमोनियम सॉल्ट है। तो अमोनियम सॉल्ट की अगर मैं हीटिंग की बात करता हूं तो यहाँ पर क्या हुआ बच्चों कि यहाँ पर जो हमारा कैटायन है, सॉल्ट के अंदर जो कैटायन है और क्या है बच्चों, जो एनायन है, वो दोनों डिफरेंट डिफरेंट है। अगर कैटायन की बात करता हूँ तो कैटायन तो हमारा फिक्स हो गया ना कि वो अमोनियम होगा, ये तो क्या है बच्चों, फिक्स है। जबकि जो एनायन है ये क्या हो जाएगा बच्चों, चेंज होता रहेगा। एनायन क्या होता रहेगा बच्चों, चेंज होता रहेगा। तो एनायन के बेसिस पर ही हम क्या करते हैं बच्चों, इस सॉल्ट को क्या करेंगे, हीट करेंगे। अब जो एनायन है उसको फर्दर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। क्या होगा बच्चों कि जो एनायन होगा, क्या होगा बच्चों, जो एनायन होगा वो तीन टाइप का हो सकता है या फिर दो टाइप का हो सकता है। कौन कौन सा, एक तो हो जाए कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और एक हो जाए कौन सा वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाए, या फिर क्या हो जाए बच्चों, नॉन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाए। तो यहाँ पर जब भी हम अमोनियम सॉल्ट को हीट करेंगे, किसको हीट करेंगे, अमोनियम सॉल्ट को हीट करेंगे, तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर एन एच थ्री मिलेगा। अब एन एच थ्री के सामने अगर मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेकर आ जाऊंगा तो मुझे जो प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या मिलेगा, एन टू मिलेगा। प्रोडक्ट क्या मिलेगा बच्चों, एन टू यहाँ पर मिलेगा। बट अगर मैं अमोनिया के साथ अगर नॉन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या फिर वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेकर आऊं तो फर्दर यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगी, तो हमें यहाँ पर जो मिलेगा वो सिर्फ अमोनिया बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में मिलेगा। तो याद रखना बच्चों कि अगर अमोनियम के साथ, अमोनियम के साथ अगर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आता है तो कौन मिलता है हमको, एन टू बाई प्रोडक्ट में मिलता है। जबकि अगर वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आता है तो यहाँ पर क्या मिलता है हमको, by default ammonia as a by product हमको मिलता है। अमोनिया किस फॉर्म में मिलेगा बच्चों, बाई प्रोडक्ट की फॉर्म में हमें यहाँ पर मिलेगा। क्लियर है सभी लोगों को? बोलो क्लियर है बच्चों, या कोई दिक्कत है किसी बच्चे को? बोलो बच्चों, कोई दिक्कत किसी बच्चे को है यहाँ पर? बोलो नहीं है किसी बच्चे को कोई दिक्कत? चलो तो देखो नेक्स्ट, तो एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि सबसे पहला जो केस आता है वो कौन सा वाला आता है बच्चों, कि जब हमारा जो एनायन हो, जब हमारा जो एनायन हो वो क्या हो जाए, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाए। क्या हो जाए बच्चों? स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाए। अब अगर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो अमोनियम को हीट करने पर मुझे क्या मिलेगा? अमोनिया मिलेगा। और अमोनिया के साथ अगर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आ गया तो मुझे फर्दर क्या मिल जाएगा बच्चों? यहाँ पर N2 मिल जाएगा। फर्दर क्या मिल जाएगा बच्चों? मुझे यहाँ पर N2 देखने को मिलेगा। तो N2 यहाँ पर मुझे एज अ बाई प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो चलिए इसको रिएक्शन के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि बेसिकली यहाँ पर होने क्या वाला है। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल जो है वो देखिए सबसे पहले कि सबसे पहला जो एग्जाम्पल आता है वो आता है कौन सा, अमोनियम डाइक्रोमेट का। तो एन एच फोर क्या आता है बच्चों, N H four whole twice C R two O seven है। जब हमने इसको क्या किया बच्चों, हीट किया, तो N H four whole twice C R two O seven किस कलर का होता है बच्चों, ये होता है ऑरेंज कलर का। किस कलर का होता है बच्चों, ये ऑरेंज कलर का होता है। तो अगर ये ऑरेंज कलर का है तो इसको हीट करने पर क्या मिलेगा, सबसे पहले हमें बोलो जल्दी से कि यहाँ से अमोनिया बाहर निकलेगा। अमोनिया इसके साथ रिएक्शन करके क्या बना देगा, N2 बना देगा। क्या बना देगा, N2 बना देगा। और फिर फर्दर हमको क्या मिलेगा कि जो क्रोमेट है वो प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो प्लस सिक्स से किसमें जाएगा, प्लस थ्री में जाएगा। तो ये क्या बना गया, C R two O three बना गया यहाँ पर। और साथ में क्या निकल जाएगा बच्चों, बचा हुआ पानी भी बाहर निकल जाएगा। पानी बाहर निकल गया तो ये जो C R two O three होता है ये किस कलर का होता है बच्चों, ये होता है ग्रीन कलर का। तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर बाई प्रोडक्ट बच्चों, N two C R two O three और क्या मिल जाएगा, प्लस फोर एच टू यहाँ पर मिल जाएगा। क्लियर है बच्चों सभी लोगों को। चलिए नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं। तो फर्स्ट रिएक्शन के बाद सेकंड रिएक्शन की बात करते हैं। तो सेकंड रिएक्शन क्या होगी बच्चों, सेकंड रिएक्शन होगी हमारे पास क्या, N H four M N O four. अगर मैं पोटेशियम सॉरी अमोनियम परमैंगनेट को हीट करता हूं तो अमोनियम परमैंगनेट का जो कलर होगा वो अगेन क्या होगा बच्चों, पर्पल होगा। क्या होगा कलर इसका बच्चों, पर्पल होगा। जब मैं इसे हीट करूंगा तो अगेन यहाँ से अमोनिया बाहर निकलेगा और अमोनिया किस में कन्वर्ट हो जाएगा, N2 में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पर एम एन किस ऑक्सीडेशन स्टेट में है, प्लस सेवन में है, तो प्लस सेवन से वो किस में चला जाएगा, प्लस फोर में वो चला जाएगा। तो क्या बना देगा बच्चों, वो एम एन ओ टू बना देगा। और एम एन ओ टू किस कलर का होगा बच्चों, ब्लैक कलर का होगा। एम एन ओ टू किस कलर का हो जाएगा बच्चों, ब्लैक कलर का हो जाएगा। और फर्दर क्या बच जाएगा बच्चों, टू एच टू ओ यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। क्या निकल कर आ जाएगा बच्चों, टू एच टू ओ निकल कर यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर है सभी लोगों को बच्चों। देन थर्ड हम बात करते हैं तो थर्ड हमारे पास क्या निकल कर आता है बच्चों, N H four C L O four है, अगर हम इसको हीट करते हैं तो अगेन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो अगेन हमको क्या मिलेगा, एन टू मिलेगा। बट जो क्लोरीन है वो कितने पर है, प्लस सेवन पर, और प्लस सेवन पर है तो इसका हमें क्या मिलता है बच्चों, एक वोलेटाइल प्रोडक्ट मिलता है। और वोलेटाइल प्रोडक्ट कौन सा होगा बच्चों, हाफ आई टू हो जाएगा। इसका volatile product half I two होगा और साथ में हमको क्या मिलेगा, ओ टू मिलेगा, और साथ में हमको क्या मिल जाएगा बच्चों, एच टू ओ मिल जाएगा। क्या मिलेगा बच्चों हमको यहाँ पर, एच टू ओ मिल जाएगा। तो यहाँ पर फर्दर एच टू ओ मिल जाएगा और यही क्या हो जाएगी बच्चों, हमारी फाइनल रिएक्शंस हो जाएगी। I hope सभी को समझ आई होगी ये रिएक्शन की क्या-क्या यहाँ पर होने वाला है और कैसे कैसे हम इन रिएक्शन को डील करने वाले हैं। चलो हम नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। तो सेकंड पॉइंट जो आता है हमारे पास कि जब एनायन जो होता है, क्या है बच्चों कि जो एनायन होता है वो क्या होता है बच्चों हमारे पास, वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, या फिर क्या होता है बच्चों वो नॉन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अगर वो वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, नॉन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो अमोनिया को अगर हम हीट करेंगे, अमोनियम को हीट करेंगे तो अमोनिया मिलेगा, और अमोनिया के साथ में अगर हम इनको मिला देंगे तो यहाँ पर कोई रिएक्शन देखने को नहीं मिलेगी। तो फाइनल जो हमारा प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा बच्चों, वो ओनली एंड ओनली क्या होगा बच्चों, अमोनिया होगा। ओनली एंड ओनली क्या हो जाएगा बच्चों, वो अमोनिया हो जाएगा। तो अमोनिया अगर हमको मिलता है तो रिएक्शन बहुत ईजी हो गई है। तो ये रिएक्शन तो हमको बहुत ईजी लगी। कौन सी वाली बच्चों, तो यहाँ पर क्या हुआ, N H four C L है, अगर मैं इसको हीट करता हूँ तो सिंपली क्या होगा, एन एच थ्री बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, एच सी एल बन जाएगा। साथ में क्या बनेगा बच्चों, एच सी एल बन जाएगा। तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो एच सी एल होता है वो वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, मतलब नॉन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। Then N H four whole twice है और साथ में क्या है, सी ओ थ्री है। इसको अगर हम हीट करते हैं तो हमको क्या देखने को मिलेगा, एन एच थ्री देखने को मिलेगा। यहाँ पर H two C O three बनता तो यहाँ पर क्या मिलेगा, अगेन एच टू ओ और सी ओ टू यहाँ पर देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं किसकी, N H four C N की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा हमको, अगेन अमोनिया, और क्या देखने को मिलेगा यहाँ पर, एच सी एन देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर N H four whole twice S की, तो अगर मैं इसको हीट करता हूँ तो क्या मिलेगा, एन एच थ्री मिलेगा और साथ में एच टू एस बाहर निकल जाएगा यहाँ पर। तो कुछ भी हो बच्चों, हमें इस टाइप से इसको करना है कि वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन-कौन सा होता है। अब केस थर्ड जो है वो समझिएगा ध्यान से। केस थर्ड जो है बच्चों वो समझने वाला पॉइंट है। कौन सा पॉइंट है बच्चों कि जब एनायन जो है हमारा, क्या है बच्चों, जो एनायन है हमारा वो क्या हो जाए बच्चों, कंटेन इटसेल्फ नाइट्रोजन। क्या हो जाए बच्चों, जब वो एनायन जो हो हमारा वो खुद ही क्या कंटेन करे बच्चों, नाइट्रोजन कंटेन करे। क्या कंटेन करे, नाइट्रोजन कंटेन करे। तो अगर वो नाइट्रोजन कंटेन कर रहा है मतलब वो कौन सा एनायन है बच्चों हमारा, नाइट्रेट हो गया। वो कौन सा एनायन हुआ बच्चों, नाइट्राइट हो गया। वो कौन सा एनायन हुआ बच्चों, अजाइड हो गया। ये सारे के सारे हमारे क्या है बच्चों, ये सारे के सारे हमारे क्या हो गए, नाइट्रोजन कंटेनिंग एनायंस हो गए। तो अगर इस टाइप का केस हमको कहीं भी देखने को मिलता है तो यहाँ पर सिंपल सा हमारा जो प्रोडक्ट होगा, सिंपल सा हमारा जो प्रोडक्ट होगा वो क्या लेना है बच्चों, हमको लेना है क्या, एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट लेना है। क्या लेना है बच्चों हमको, एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट हमको यहाँ पर लेना है। तो एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट का मतलब क्या है बच्चों, उसको आइए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो सबसे पहला जो हमारे पास निकल कर आता है वो क्या आता है, N H four N O three निकल कर आता है। अगर हम इसे हीट करते हैं तो क्या होगा, तो यहाँ पर अमोनियम के अंदर जो अमोनिया नाइट्रोजन है वो किस ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, माइनस थ्री पर है। और जो हमारा नाइट्रेट है उसके अंदर नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है बच्चों, प्लस फाइव। और एटम कितने नाइट्रोजन के, टू एटम है। तो हमने यहाँ पर सिंपली क्या किया, इसका एवरेज लिया तो क्या निकल कर आया बच्चों हमारे पास, एवरेज वो निकल कर आ गया कितना, प्लस वन। तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट वाला क्या बनेगा बच्चों, प्रोडक्ट बनेगा। और प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट का प्रोडक्ट कौन सा होता है, नाइट्रोजन का, वो होता है एन टू ओ। और फर्दर क्या बच जाएगा यहाँ पर, वाटर बच जाएगा। क्या बच जाएगा बच्चों, वाटर बच जाएगा। सेकंड में बात करता हूँ यहाँ पर, तो सेकंड मेरे पास क्या आता है, N H four N O two निकल कर आता है। अगर मैं इसको हीट करूँ तो क्या क्या बनेगा बच्चों कि अमोनियम के अंदर जो नाइट्रोजन है वो माइनस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, और नाइट्राइट के अंदर जो नाइट्रोजन है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो minus three plus three divided by two is equal to zero. तो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट का प्रोडक्ट नाइट्रोजन का कौन सा होता है बच्चों, एन टू होता है। और फर्दर हमको क्या देखने को मिलेगा यहाँ पर, एच टू ओ देखने को मिल जाएगा। क्या देखने को मिलेगा बच्चों, एच टू ओ देखने को मिल जाएगा। तो I hope सभी को समझ आ रहा होगा कि यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, सिंपली क्या कर रहे हैं बच्चों। और अगर मैं थर्ड बात करता हूँ किसकी बच्चों, N H four N three की, तो ये क्या है, अमोनियम अजाइड है। अगर मैं इसको हीट करता हूँ तो क्या मिलेगा बच्चों, यहाँ पर अमोनियम के अंदर nitrogen minus three oxidation state में है और अजाइड के अंदर नाइट्रोजन, टोटल नाइट्रोजन के ऊपर कितना चार्ज है, माइनस वन चार्ज है। तो यहाँ पर क्या मिलेगा बच्चों, minus three minus one divided by कितने एटम है नाइट्रोजन के, फोर एटम है। कितने एटम है बच्चों, फोर एटम है। तो अगेन कितना oxidation state, minus one oxidation state. और यहाँ पर हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है तो क्या हो जाएगा, क्या मिलेगा बच्चों हमको, हमको मिलेगा क्या, N H. But N H जो है वो किस ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट करता है बच्चों, वो डाइमर के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो हमें यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा बच्चों, यहाँ पर हमको एन टू एच टू देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा बच्चों, एन टू एच टू हमको देखने को मिलेगा। तो हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट होगा वो कौन सा होगा बच्चों, यहाँ पर एन टू एच टू हो जाएगा। तो ये हमारी हीटिंग हुई बच्चों किसकी, अमोनियम सॉल्ट की। किसकी हीटिंग हो गई बच्चों, जितने भी हमारे क्या होते हैं बच्चों अमोनियम सॉल्ट होते हैं, अगर हम उनकी हीटिंग करते हैं तो हमको ये सब देखने को यहाँ पर मिलते हैं। तो I hope सभी को समझ आ गया होगा यहाँ तक अमोनियम सॉल्ट की हीटिंग को लेकर।
चलिए अब लास्ट जो टॉपिक बचता है हमारा वो कौन सा है बच्चों, हीटिंग ऑफ हाइड्रेटेड क्लोराइड। कौन सा टॉपिक है बच्चों, हीटिंग ऑफ हाइड्रेटेड क्लोराइड है। तो लास्ट जो टॉपिक है हमारा वो कौन सा है, हीटिंग ऑफ हाइड्रेटेड क्लोराइड्स। क्या है बच्चों, हीटिंग ऑफ हाइड्रेटेड क्लोराइड्स है। तो देखिए हीटिंग ऑफ हाइड्रेटेड क्लोराइड्स जो है उसका मतलब क्या है बच्चों कि हाइड्रेटेड क्लोराइड मतलब जैसे हमारा क्या हो गया C A C L two dot X H two हो गया, M G C L two dot six H two हो गया, इस टाइप का जो भी हमारे हाइड्रेटेड क्लोराइड है उनकी हम क्या करने वाले हैं, हीटिंग करने वाले हैं। तो जब उनकी हीटिंग करते हैं तो उनके लिए छोटा-छोटा जो पॉइंट है वो हम समझ लेते हैं। क्या समझ लेते हैं बच्चों कि हाइड्रेटेड कौन-कौन बनाता है। सबसे पहले तो वो समझिए बच्चों कि only, only sodium, potassium, rubidium, caesium, ठीक है, only potassium, rubidium, caesium chlorides, इनके जो क्लोराइड्स है आर ऑब्टेन्ड, क्या होंगे बच्चों, are obtained, obtained in anhydrous form, in anhydrous, obtained in anhydrous form, anhydrous form by direct, direct heating, by direct heating of their aqueous, by their aqueous salt solution, ठीक है। इनके जो एक्वस सॉल्ट सॉल्यूशन होता है उनसे को अगर हम डायरेक्ट हीट करते हैं, किस किस को, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम के क्लोराइड को पानी में डाला हुआ और उनको हम हीट करते हैं तो डायरेक्ट हमको एनहाइड्रस फॉर्म में मिल जाते हैं, जबकि जो बाकी के क्लोराइड होते हैं वो एनहाइड्रस फॉर्म में नहीं मिलते हैं। क्या नहीं मिलते बच्चों, एनहाइड्रस फॉर्म में हमको नहीं मिलते हैं। डायरेक्ट हीट करने पर हमको क्या मिलते हैं, वो मिल जाते हैं। कौन से वाले, sodium, potassium, rubidium, caesium. Then next बात करते हैं तो नेक्स्ट क्या होता है, अमंग, क्या है बच्चों, among hydrated, among hydrated chlorides, among hydrated chlorides only, only calcium, strontium and barium को, calcium, strontium and barium chlorides, chlorides are obtain, क्या है बच्चों, are obtained in anhydrous form, anhydrous form by heating, heating Heating of their hydrated form. क्या मिलेंगे बच्चों? Among hydrated chloride only potassium, sorry sodium, sir calcium, strontium, barium के जो क्लोराइड है उनके एनहाइड्रस फॉर्म को डायरेक्ट हीट करके ऑब्टेन किया जा सकता है, किन से? उनके हाइड्रेटेड फॉर्म से। जबकि जो सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम है उनको कैसे ऑब्टेन किया जा सकता है? उनके एक्वस सॉल्ट सॉल्यूशन को डायरेक्ट हीट करके क्या किया जा सकता है? गेन किया जा सकता है। ऐसा क्यों होता है बच्चों? चलिए इसके पीछे का जो रीज़न है वो समझ लेते हैं। क्या रीज़न है इसके पीछे का कि जो पोलराइजिंग पावर है, जो पोलराइजिंग पावर है वो किसकी ज़्यादा होती है बच्चों? सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम और जो सीजियम है इनकी पोलराइजिंग पावर कम है। किसके कंपैरिजन में? किसके कंपैरिजन में बच्चों? कैल्शियम के कंपैरिजन में, स्ट्रोंशियम के कंपैरिजन में, बेरियम के कंपैरिजन में क्या है? कम है। तो इनको हीट करके डायरेक्ट हम क्या गेन कर सकते हैं? एनहाइड्रस फॉर्म। जबकि इनको पहले हाइड्रेटेड में कन्वर्ट होंगे ये, देन उसके बाद क्या बनेगा बच्चों? इनका एनहाइड्रस फॉर्म बनेगा। तो चलिए बच्चों चेक करते हैं, यहाँ पर इनको एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं कि जब हम एन ए सी एल के जो एक्वस सोल्यूशन होता है जब उसको हीट करते हैं तो हमको N A C L solid direct मिल जाता है। जबकि अगर मैं C A C L two aqueous solution को हीट करूं तो क्या मिलेगा बच्चों मुझे? मुझे मिलेगा क्या पहले C A C L two dot six H two O. फिर जब मैं इसे फर्दर हीट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा बच्चों? यहाँ पर C A C L two solid form में मिलेगा, साथ में मुझे क्या मिलेगा? अब जाकर मुझे क्या मिलेगा? वाटर मिलेगा। तो आपको बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर जो पहला पॉइंट था और जो दूसरा पॉइंट था उसका बोलने का सेंस क्या था। बट वहीं अगर मैं बात करता हूँ क्या बच्चों, मैग्नीशियम की, किसकी बात करता हूँ बच्चों? मैग्नीशियम की बात करता हूँ। तो M G C L two के एक्वस सोल्यूशन को अगर मैं हीट करता हूँ, क्या करता हूँ बच्चों, एक्वस सोल्यूशन को मैं हीट करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा बच्चों, M G C L two dot six H two O मिलेगा। क्या मिलेगा? M G C L two dot six H two O मुझे यहाँ पर मिलेगा। अब अगर, अब अगर मैं इसे डायरेक्ट हीट कर दूं, डायरेक्ट हीट कर देता हूं तो मुझे ये किस फॉर्म में नहीं मिलता बच्चों, एनहाइड्रस फॉर्म में नहीं मिलता, जबकि ये क्या हो जाता है, ब्रेकडाउन हो जाता है। और ब्रेकडाउन होकर क्या देता है बच्चों, एम जी ओ देता है, साथ में एच सी एल देता है और साथ में क्या रिलीज करता है, वाटर रिलीज करता है। तो फिर इसको एनहाइड्रस फॉर्म में गेन करने के लिए हमको किसकी रिक्वायरमेंट होगी, हम इसको पास करते हैं कहाँ से, कहाँ से पास करते हैं बच्चों, ड्राई एच सी एल के हम चैम्बर से पास करते हैं। तो हमको क्या मिलता है यहाँ पर, M G C L two plus H two O मिलता है। क्या मिलता है बच्चों, M G C L two plus H two O यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि एम जी की क्या है बच्चों, पोलराइजिंग पावर ज़्यादा है, तो पोलराइजिंग पावर ज़्यादा है तो ये जल्दी से क्या होना चाहता है, ब्रेकडाउन होना चाहता है, और हीट करने पर ये क्या हो जाता है, इसकी जो थर्मल स्टेबिलिटी है वो कम होने की वजह से ये डायरेक्ट ऑक्साइड में कन्वर्ट होकर क्या बना लेता है बच्चों, एम O और HCl बना लेता है। तो इसको हमें एनहाइड्रस फॉर्म में गेन करने के लिए ड्राई HCl से पास करना पड़ता है, और जब ड्राई HCl से पास करते हैं तो क्या मिलेगा हमको, यहाँ पर M G C L dot six H two O देखने को मिल जाएगा। क्या मिलेगा बच्चों, M G C L dot six H two हमको देखने को मिलेगा। I hope सभी को समझ आया होगा ये। उसके अलावा एक जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है बच्चों, जो एनसीईआरटी में मेंशन है, क्या है बच्चों कि जो एनसीईआरटी में मेंशन है जो आपको कई बार कंफ्यूज करेगा। क्या कंफ्यूज करेगा बच्चों कि जो हमारा M G C L two है, M G C L two है वो कभी डॉट सिक्स एच टू के फॉर्म में लिखा हुआ है और कभी वो किस फॉर्म में लिखा हुआ है बच्चों, dot eight H two O के फॉर्म में लिखा हुआ है। तो याद रखिएगा बच्चों कि जो ये जो बन रहे हैं एनहाइड्रस फॉर्म, ये किसके ऊपर बन रहे हैं बच्चों, टेम्परेचर डिपेंडेंट है। क्या है बच्चों, ये टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड ये कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है बच्चों कि M G C L two dot जो सिक्स एच टू ओ है, क्या है बच्चों, M G C L two dot जो सिक्स एच टू ओ है वो कब बनेगा बच्चों, वो बनेगा कहाँ पर, 116.7 डिग्री सेंटीग्रेड पर। मतलब ऑलमोस्ट ये हाई टेम्परेचर पर तो यही बनने वाला है, बट जो लो टेम्परेचर है मतलब minus three point four degree centigrade, मतलब ये रूम टेम्परेचर से भी कम है, तो इस पर क्या बनने वाला है, dot H H two O बनने वाला है। तो हीट करने पर क्या प्रोडक्ट बनेगा, हमेशा M G C L two dot six H two O ही बनेगा। तो इससे कभी भी कंफ्यूज नहीं होने का बच्चों कि यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा कि एनसीईआरटी में dot eight H two O लिखा हुआ है और यहाँ पर हम dot six H two O बना रहे हैं, तो हीट करने पर टेम्परेचर तो ज़्यादा ही होगा ना, तो यहाँ पर क्या बनेगा बच्चों, M G C L two dot six H two यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। तो I hope बच्चों सभी को समझ आ गया होगा ये हीटिंग की, यहाँ पर ऑक्सी एसिड की हीटिंग की हमने आज, आज हमने सल्फेट की हीटिंग की, आज हमने अमोनियम सॉल्ट की हीटिंग की, साथ में हमने हाइड्रेटेड क्लोराइड की भी हीटिंग कर दी। तो ये हमारा जो हीटिंग का पोर्शन था ये पूरा का पूरा क्या हो चुका है बच्चों, कंप्लीट हो चुका है। तो आप इनको पढ़िएगा, इनके क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा और कोई दिक्कत आती है बच्चों तो कमेंट कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। चलिए, thank you.